वेलकम टू EMLT Lab Manual तो आज हम लोग इसमें बात करें गे OL इच्रश बाषरिक बसिदां के बारे मैं कि क्या है考न क्या जाता है चक्छार क्या समझाल वार्टे स्कावीन होती है चक्छा में क्या एक जैसे कि डंगो गरा केस में या कोई infection होता है तो उसमें प्लेटलेटस को हम थ्रूंबोसाइट भी बोलते हैं और यह blood का 1 component है जैसे RBC होता है WBC होता है वैसे ही platelets भी blood का component होता है तो जो Blood होता है हमारा। उसमे 95% परतीस जो है वह पलाजमा होता है और मां की 45% होती है 45% वो वह हमारा Celular पार solid होता है। जिसके अंदर जो 44% जो जो जआ रेड ब्रेड सेल्स होता है और 1% जो होता है वो यह सबसे छोटा जो Blood Cells होता है और उसका जो साइज होता इरीगुलर होता जो मैक्रोसकोप में रिखने पर इरीगुलर होता जह दिखता है। इस नुक्लिस होते है होता है। होता है 3-3 packs का होता है और इसका जो AIFS पेन और वह 8-10 का होता है 8-10 दिन बात छो यह अपने आप यंद्ध हो जाता है और फिर नया सेल बनता है और बोन मेरों में जो है प्लेटलेट्स बगरा बनता है यानि कि ब्लड का जिर्मान जो होता है बोन मेरों मेरों में होता है और प्लेटलेट्स का काम क्या है तो प्लेटलेट्स का मुख काम होता है कि ब्लेडिंग को रोखना हमारे सरीर में यह फिर वहां पर एक जाल बनाद जिसे कि अंदर का ब्लड होता है उसको रोक देता है बहने से ब्लेडिंग होने से रोकता है तो वह काम है तो जहां पर injury site होता है वहां पर प्लेटलेट्स क्लम्प हो करके ब्लेडिंग को रोकता है यह ब्लेट को क्लॉट होने में हेल्प करता है या यह होता है और किसी व्यक्ति को 20,000 से कम प्लेटलेट्स चढ़ाया जाता है और 20,000 से कम होती है तो फिर ब्लेटिंग होने लगती है मूहों कारी पटी कीमत होती है, वह 100-120 रुपय तक होती है और यह CBC टेस्ट के अंदर अलेडी इंक्लूड़िट रहता अलग से कराने की जुरूत नहीं होते नहीं इसमें खारी पेट की जौजबती दिन में कभी भी यह सम्पल दे सकते हैं करा सकते हैं जो लो प्लेटलेट्स होता है वो क्यों होता है उसके क्या लक्षन है तो जो लो प्लेटलेट्स हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं थ्रोंबोसाइटोपेनिया यह कंडिसन होता है लो प्लेटलेट्स को थ्रोंबोसाइटोपेनिया बोलते है इसके कई सारे कारान जैसे लिखेमिया इसे को ब्लेट कैंसर बोलते है उसमें कम हो जाता है और अर्टोअव्यून डिसॉर्डर में भी कम हो जाता है है और प्लेटल स्कॉंट काय से हुथ ते हिरे प्लेटल ऑपको 20,000 से नीनाया से ही तो यह देला मसूड़े या उजी और प्लेड भूसफ ही हुशोस ह coal करे से हैं अब हाई प्लेटलेट्सकॉंट जो होता है प्लेटलेट्सकॉंट यह नॉर्मल से ज़्यादा हो जाता है प्लेटलेट्सकॉंट तो उसको हम बोलते हैं थ्रोंबोसाइटोसिस कंडिशन को बोलते हैं इसके कई सारे कारण होता है जैसे कि ब्लेटिंग ज्यादा लॉस हो गया आपका जो औरगन कैंसर होता है उसके बाद जो यह कोई इंफ्लामेशन होता है उसमें रहन डफेसंच था भाए बढ़ जाता है और श्प्रयीं का जी सर्जरी हुआ तो उसमें भाए जाता है या जैसे अर्थ्राइटिक्स के के से केसे में हो जाता है और इसकी राधै को मित्याता है के प्लेट्लेट्स कोन ज्यादा हो जाता है य्थे प्लेट्लेट्स क्वाँ और लिए धो ज्यादा हो सकता है तो इसके बज़े से clot होने के बज़े से blood का follow है रूख सकता है जिसके बज़े से जम कई सारे समस्याइब से stroke वगरा हो सकता है तो जैसे headache होना चक्कर आना चेस्ट पेन होना उसके बाद कमजूरी होना उसके बाद हाथ-पैरों में तनाप सा महसूस होना या अगर ज्यादा प्लेट्स बढ़ जाता है तो blood clot होने से blood का circulation नहीं होगा जैसे stroke वगरा brain hemorrhage या paralysis वगरा हो सकती है यह सब कुछ condition है तो दोस्तो अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया तो फिली जैसे like subscribe और share जरूर कीज़े तो अगर किसी वेक्ति का प्लेट्स कॉंट्स कम हो जाता है तो उसके लिए जो बढ़ानी के लिए है कि आपको पपीता लेना है पपीते का जूस लेना है पपीते का जूस ले पाने के क्या हो पाया है